मैं Santosh Kumar Mishra आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम लोग बात करेंगे कक्षा 10 अध्याय 2 क्रिस्टलन का जल एवं प्लास्टर ऑफ़ पेरिस अर्थात पीओपी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं क्रिस्टलन का जल क्या कहलाता है। क्रिस्टलन का जल अर्थात लवण के एक सूत्र इकाई में जल के निश्चित अणुओं की संख्या को क्रिस्टलन का जल कहते हैं। लवण के एक सूत्र इकाई में जल के निश्चित अणुओं की संख्या को हम क्रिस्टलन का जल कहते हैं। आपने बहुत सारे ऐसे सूत्र देखे होंगे, फार्मूला देखे होंगे, जिनमें उनके मुख्य सूत्र के साथ, जैसे ये कॉपर सल्फेट, तो कॉपर सल्फेट का CuSO4, लेकिन इसके साथ आपने जल के अणुओं को भी देखा होगा। जल के अणु इनके साथ ही रहते हैं, ये सूत्र का एक भाग है, इसे हम अलग नहीं कर सकते हैं। यदि हम कॉपर सल्फेट की बात करें तो कॉपर सल्फेट का जब हम सूत्र लिखेंगे तो CuSO4 5H2O ही लिखना पड़ेगा। सोडियम कार्बोनेट का सूत्र लिखते हैं तो Na2CO3 10H2O इसके साथ रहेगा, इसके बिना सूत्र अधूरा माना जाएगा। CaSO4 half H2O, MgSO4 7H2O, BaCl2 2H2O। तो ये जितने भी जल के अणु हैं ये इस सूत्र के, इस यौगिक के सूत्र का एक मुख्य भाग होता है। इसे हम इससे अलग नहीं कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम इसको अलग बोल दें और इसको हम उपयोग ना करें, ऐसा संभव नहीं है। तो यही जो है, ये दिख रहा है आपको, ये कहलाता है क्रिस्टलन का जल। मतलब लवण के एक सूत्र इकाई में ये लवण है। अब इस लवण के एक सूत्र इकाई में जल के निश्चित अणुओं की संख्या, ये जल के निश्चित अणु है कि कॉपर सल्फेट के साथ 5H2O ही होगा, तो ये जल के जो निश्चित अणु है यही कहलाते हैं क्रिस्टलन के जल। वह लवण जिनमें क्रिस्टलन जल पाए जाते हैं उन्हें हाइड्रेटेड साल्ट कहते हैं। ये कौन से साल्ट कहलाते हैं? हाइड्रेटेड साल्ट कहलाते हैं। प्रत्येक हाइड्रेटेड साल्ट में जल के निश्चित अणु पाए जाते हैं, इनमें जल के निश्चित अणु पाए जाते हैं। क्रिस्टलन जल जो होता है, ये जो क्रिस्टलन जल है, ये जितने भी H2O हैं इनके साथ, तो क्रिस्टलन जल लवण के क्रिस्टल संरचना का ही एक भाग होता है। क्रिस्टलन जल जल के स्वतंत्र अणु नहीं है, यह लवण को नम नहीं करते हैं, बल्कि यह लवण के क्रिस्टल को उसका आकार प्रदान करते हैं। इसकी वजह से इनमें नमी नहीं आती है, बल्कि यह लवण के क्रिस्टल को उसका आकार प्रदान करते हैं। तो यह है क्रिस्टलन का जल। अब आपके समझ में आ गया होगा कि इन सूत्रों के साथ ये जो जल के अणु हैं ये क्यों रहते हैं, इन्हें क्या कहा जाता है। तो ये है क्रिस्टलन के जल।
अब बात करते हैं हाइड्रेटेड साल्ट पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। मान लीजिए हमारे पास कॉपर सल्फेट है, यदि हम कॉपर सल्फेट को गर्म करें तो ताप का क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ताप के कारण जो हाइड्रेटेड साल्ट होते हैं वो क्रिस्टलन का जल खो देते हैं, मतलब ये कॉपर सल्फेट और जो फाइव एच टू ओ है क्रिस्टलन का जल, इसको खो देंगे और दोनों अलग-अलग हो जाएँगे। मतलब यहाँ कॉपर सल्फेट है, सॉरी, तो ये कॉपर सल्फेट और फाइव एच टू ओ, ये कॉपर सल्फेट और ये कॉपर सल्फेट के साथ साथ ये हो गया फाइव एच टू ओ, तो ये दोनों अलग हो जाते हैं। शुष्क दिखने वाला कॉपर सल्फेट क्रिस्टल में क्रिस्टलन का जल होता है। शुष्क, ये जो कॉपर सल्फेट है ये कैसा होता है? ये शुष्क होता है, शुष्क दिखता है, लेकिन इसमें क्रिस्टलन का जल होता है। जब हम इस क्रिस्टल को, कॉपर सल्फेट को गर्म करते हैं तो यह जल हट जाता है और लवण का जो रंग है वह नीला से श्वेत हो जाता है। लवण का रंग नीला से श्वेत हो जाता है। यदि हम क्रिस्टल को पुनः जल से भिगोते हैं तो क्रिस्टल का नीला रंग फिर से वापस आ जाता है। तो इस तरीके से ये हो गया हाइड्रेटेड साल्ट पर ताप का प्रभाव। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि जब भी हम किसी हाइड्रेटेड साल्ट को गर्म करते हैं तो वह अपने क्रिस्टलन के जल को खो देते हैं और एनहाइड्रस साल्ट बनाते हैं। ये इधर जो दिख रहा है आपको ये हाइड्रेटेड साल्ट है और ये हाइड्रेटेड साल्ट है ये वाला, और ये जो है ये एनहाइड्रस साल्ट है। अर्थात इससे जल के जो अणु हैं वो निकल जाते हैं, जो क्रिस्टलन का जल होता है वो निकल हो जा, निकल जाता है, अलग हो जाता है। अब चलिए बात करते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस अर्थात पीओपी के बारे में। पीओपी से हम लोग बहुत अच्छे से परिचित हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है, इसका मुख्य उपयोग क्या होता है, इसका रासायनिक नाम है calcium sulphate hemihydrate. Calcium sulphate hemihydrate plaster of Paris का रासायनिक नाम है। इसे बनाया कैसे जाता है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जिप्सम, जिसका कि सूत्र C S O four two H two O होता है, जिप्सम को तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करने पर यह जल के अणुओं को त्याग कर कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट बनाता है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट बनाता है। तो ये कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट क्या है? यही है प्लास्टर ऑफ पेरिस। और प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है C S O four half H two O.
इसे हम प्लास्टर ऑफ़ पेरिस कहते हैं। C S O four half H two O, ध्यान रखेंगे जिप्सम का होता है टू एच टू ओ और P O P plaster of Paris का होता है हाफ़ एच टू ओ। तो किस तरीके से बना? C S O four two H two O को हमने क्या किया, गर्म किया। गर्म करने पर इससे one and half H two O अलग हो जाता है और हाफ़ एच टू ओ आ जाता है कैल्शियम सल्फेट के साथ। ये कैल्शियम सल्फेट कहलाता है, हाफ़ एच टू ओ के साथ कहलाता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेटेड। ये हेमीहाइड्रेट है, calcium sulphate hemihydrate. C S O four two H two O को हमने गर्म किया, कैल्शियम सल्फेट को हमने गर्म किया, मतलब जिप्सम को हमने गर्म किया। जिप्सम को गर्म करने पर कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट बनता है और one and half H two release हो जाता है। ये जो प्लास्टर ऑफ़ पेरिस होता है सफेद चूर्ण होता है, हमने देखा होगा इसे जब कभी भी हड्डी टूट जाती है तो प्लास्टर जो किया जाता है तो ये इसी का प्लास्टर किया जाता है। यही है प्लास्टर ऑफ़ पेरिस। घरों में भी इसका उपयोग होता है दीवारों को साफ सुंदर इसकी सतह को चिकना बनाने में। प्लास्टर ऑफ़ पेरिस से सभी लोग अच्छे से परिचित हैं। लेकिन प्लास्टर ऑफ़ पेरिस बनता कैसे है? तो प्लास्टर ऑफ़ पेरिस जिप्सम से बनता है। जिप्सम को गर्म किया जाता है 373 केल्विन पर, तब ये जाकर प्लास्टर ऑफ़ पेरिस का निर्माण होता है। अब प्लास्टर ऑफ़ पेरिस का निर्माण हो चुका है तो प्लास्टर ऑफ़ पेरिस एक चीज ध्यान रखेंगे, यह आर्द्रताग्राही होता है, मतलब यह नमी या जलवाष्प या जल के साथ क्रिया करके कठोर जिप्सम बना देता है, कठोर जिप्सम बना देता है। देखा होगा आपने प्लास्टर जब करते हैं, जब हड्डी टूट जाती है तो, तो कुछ टाइम बाद वो जो प्लास्टर रहता है वो कठोर हो जाता है। पहले तो लिक्विड पाउडर फॉर्म में रहता है, उसमें जल मिलाए, जल मिलाकर उसका प्लास्टर कर देते हैं, उसके बाद वह कठोर हो जाता है। तो ये जो कठोर होता है ये फिर से क्या कहलाता है, जिप्सम कहलाता है। मतलब ये दोनों फार्मूला इसी उल्टा भी हम इसको कर सकते हैं कि C S O four half H two O जो हमारे पास जिप्सम है, इसकी अभिक्रिया जब हम जल के साथ कराते हैं, जल से one and half H two O के साथ कराते हैं, तो one and half H two O के साथ ये जल के साथ क्रिया करके क्या बना देता है, फिर से जिप्सम बना देता है। ये जिप्सम बन जाता है, मतलब जिप्सम से प्लास्टर ऑफ़ पेरिस का निर्माण होता है और प्लास्टर ऑफ़ पेरिस से फिर जिप्सम का निर्माण हो जाता है। तो इसको हम आर्द्रता, ये आर्द्रताग्राही होता है, इसलिए इसको हम बहुत अच्छे से एयर टाइट बर्तनों में रखते हैं। क्यों? क्योंकि यदि यह नमी या जल के संपर्क में आ जाएगा तो जो जिप्सम है यह कठोर ठोस पदार्थ, सॉरी, जो प्लास्टर ऑफ़ पेरिस है वो फिर से कठोर पदार्थ अर्थात जिप्सम बना देगा। तो यदि हमको प्लास्टर ऑफ पेरिस को खराब होने से बचाना है तो उसे हम एयर टाइट पात्र में ही रखना पड़ेगा, बर्तनों में रखना पड़ेगा, जिससे कि वह नमी या जल वाष्प के संपर्क में न आए और जो पीओपी है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, वो जिप्सम में न बदल पाए। क्योंकि जैसे ही प्ला, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस की अभिक्रिया जल के साथ होगी तो जल के साथ हो या नमी के रूप में जल मिले उसको ये, या जल वाष्प के रूप में उसे जल मिले, किसी भी तरीके से यदि वो जल के संपर्क में आता है तो वह बना देगा जिप्सम। इस तरीके से जिप्सम का निर्माण हो जाता है। फिर से प्लास्टर ऑफ पेरिस में जल का केवल आधा अणु क्रिस्टलन जल के रूप में जुड़ा होता है। ध्यान रखेंगे, प्लास्टर ऑफ पेरिस में जल का केवल आधा अणु क्रिस्टलन जल, क्रिस्टलन जल के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, क्रिस्टलन जल का आधा अणु ही जुड़ा होता है। इसका यह तात्पर्य है कि सी एस ओ फोर के दो इकाई सूत्र जल के एक अणु के साथ साझा करते हैं, इसलिए इसका सूत्र या तो C S O four half H two O होगा या सी एस ओ फोर का ट्वाइस और एच टू ओ होगा। ध्यान रखेंगे, यदि ये, यदि यहाँ पूरा एच टू ओ लिख रहे हैं तो यहाँ हमको दो इकाई सूत्र लेना पड़ेगा, सी एस ओ फोर के दो इकाई सूत्र लेने पड़ेंगे, तब जाके यहाँ हम फुल एच टू ओ लिख सकते हैं। और यदि यहाँ हम सिर्फ एक ले रहे हैं, सी एस ओ फोर बस ले रहे हैं, ट्वाइस नहीं कर रहे हैं, तो हमको हाफ एच टू ओ लिखना पड़ेगा। इस चीज का विशेष ध्यान रखेंगे कि प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वह उसमें केवल आधा अणु क्रिस्टलन जल होता है, आधा अणु होता है, हाफ होता है। और यदि हाफ को हम वन करेंगे तो हमको सी एस ओ फोर को टू करना पड़ेगा, तो C S O four two ये ट्वाइस और यहाँ एच टू ओ, तो इस रूप में हम इसे प्लास्टर ऑफ पेरिस को लिख सकते हैं। अब प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग कहाँ होता है, तो हमें पता है टूटी हड्डियों को जोड़ने में होता है, दंत चिकित्सा में सांचे बनाने में होता है, खिलौने, सजावटी सामान, मूर्तियां आदि बनाने में होता है, अग्निशाह पदार्थ, फायर प्रूफ जो मटेरियल होते हैं उनको बनाने में होता है, प्रयोगशाला उपकरणों को वायुरोधी बनाने में होता है और सतह को चिकना करने में होता है। घरों में इसी का उपयोग होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का। पीओपी की वजह से सतह चिकना हो जाता है और सुंदर दिखने लगता है। अब आपके लिए गृह कार्य, प्लास्टर ऑफ पेरिस की जल के साथ अपक्रिया के लिए समीकरण लिखिए। प्लास्टर ऑफ पेरिस को आर्द्ररोधी बर्तन में क्यों रखा जाना चाहिए, इसकी व्याख्या कीजिए। क्रिस्टलन का जल क्या है, इसके बारे में बताइए।